हेलो दोस्तों, I hope आप सब ठीक होंगे। आप देख रहे हैं MEDICINE INFOMER चैनल। आज हम लेके आए हैं आपके लिए कुछ नई जानकारी। आज हम बात करेंगे एक एलर्जी की टैबलेट के बारे में जो कि डॉक्टर द्वारा बहुत ही ज़्यादा प्रेफर की जाती है। इसकी पूरी जानकारी, ये आपको किस नाम से मिलेगी, इसकी आपको कितने डोज लेनी चाहिए तथा इसके साइड इफेक्ट के बारे में हिंदी में पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। इस एलर्जी की टैबलेट का नाम है Desloratadine tablet. Desloratadine एक एंटी हिस्टामिन क्लास ग्रुप की मेडिसिन है। Desloratadine लोराटाडिन की एक एक्वा फॉर्म है जो कि अदर मेडिसिन से ज़्यादा मोर इफेक्टिव है। Desloratadine नॉन ड्रोजी होती है। इसके कारण जब कोई व्यक्ति ये दवा लेता है तो उस समय उसे नींद आने जैसा नहीं लगता। अगर आप कोई अदर एंटी हिस्टामिन टैबलेट देते हैं जैसे कि सिट्रिजिन, हाइड्रोक्सीजाइन तथा सीपीएम, इन सबसे आपको नींद आने जैसा लगता है। बट अगर आप Desloratadine tablet लेंगे तो आपको नींद आने जैसा नहीं लगता। जैसे कि आप ड्राइविंग कर रहे हैं तब भी आप ये टैबलेट ले सकते हैं, आपको नींद नहीं आएगी। अब हम बात करते हैं Desloratadine tablet की स्ट्रेंथ के बारे में। ये आपको 2.5 मिलीग्राम, 5 मिलीग्राम तथा 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मिल जाएगी। ये आपको अपने जेनरिक नाम Desloratadine से तो मिल जाएगी। इसके अलावा इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो कि आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे, जैसे कि Nucope Tablet मैनकाइंड कंपनी की, Deslor Tablet सन फार्मा कंपनी की तथा Deslorid Tablet innovative pharmaceutical company की। ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है। अगर आपको इनमें से कोई ब्रांड नहीं मिलता, कुछ अलग मिलता है जिसका कॉम्पोजिशन सेम Desloratadine हो तो आप उसे ले सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर और एरिया के अकॉर्डिंग ब्रांड अलग-अलग होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में। जैसे कि हमने पहले बताया, ये एक एलर्जी की टैबलेट है। अगर किसी व्यक्ति को स्किन पे एलर्जी हो गई है, स्किन पे रैशेज हो गई है, जिस पे खुजली चलती है, रेडनेस हो जाती है और छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं, उस समय डॉक्टर द्वारा ये टैबलेट दी जाती है पेशेंट को और अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को छोटे कीड़े ने काट लिया है, जैसे कि मधुमक्खी, चींटी या कोई और कीड़ा, जिसकी वजह से उसकी स्किन पे रेडनेस होने लगी है, इन्फ्लामेशन आ रही है तथा साथ में दर्द हो रहा है, उस समय भी डॉक्टर द्वारा ये टैबलेट दी जाती है और पेशेंट को अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति का एलर्जी के कारण नाक बंद हो गया है, नाक में से पानी आ रहा है तथा साथ में छींकें आ रही हैं, उस समय भी डॉक्टर द्वारा ये टैबलेट आपको प्रेफर की जा सकती है और पेशेंट को अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को आंखों में एलर्जी हो गई है, जिसकी वजह से आंखों से पानी आ रहा है, आंखों में रेडनेस हो गई है, उस समय भी डॉक्टर द्वारा ये टैबलेट आपको प्रेफर की जाती है। इसके अलावा अगर आपको एलर्जी के कारण सूखी खांसी आ रही है और तथा साथ में एलर्जी के कारण सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तो उस समय भी डॉक्टर द्वारा आपको ये टैबलेट दी जा सकती है और पेशेंट को बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं अगर किसी व्यक्ति को इस Desloratadine tablet के साइड इफेक्ट हों तो वो क्या हो सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो उस समय आपको नींद आने जैसा लग सकता है, सिर में दर्द हो सकता है, थकान हो सकती है, मुंह में सूखापन हो सकता है तथा फीमेल को पीरियड के दौरान पेट में दर्द हो सकता है, हैवी दर्द हो सकता है। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट हो तो आप ये टैबलेट लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से जाकर मिलें। अब हम बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। इसकी डोज पेशेंट की एज तथा कंडीशन के अकॉर्डिंग दी जाती है, पर इसकी नॉर्मल डोज जो कि एडल्ट में दी जाती है वो पाँच मिलीग्राम दिन में एक बार ओडी रहती है। अगर कोई बच्चा जिसकी एज छः साल से ग्यारह साल तक की है तो उस समय इस टैबलेट की डोज उसे 2.5 मिलीग्राम दिन में एक बार ओडी दी जाती है। ये Desloratadine tablet प्रेगनेंसी में तथा ब्रेस्ट फीडिंग मदर में डॉक्टर द्वारा प्रेफर नहीं की जाती, ये बिल्कुल सेफ नहीं रहती। ये थी पूरी जानकारी Desloratadine tablet के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली बार फिर मिलेंगे कुछ नई जानकारी लेके। Thanks for watching.